हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का sarkari jankari यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना की नई लिस्ट के बारे में। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री आवास योजना की नई सूची हाल ही में जारी कर दी गई है। तो आप इस सूची में अपना नाम देख सकते हैं कि आपको आवास योजना में शामिल किया गया है या अभी तक नहीं किया गया है। तो वह सूची देखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा उसकी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो sarkari jankari यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो का अपडेट इस पर डालें तो उसका नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आप तक पहुंच जाए। तो सबसे पहले हम बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ और यहाँ पर दिखाते हैं आप किस प्रकार से वो लिस्ट निकाल पाएंगे। तो सबसे पहले हम इस वेबसाइट पर आ जाएंगे पी एम योजना लिस्ट डॉट इन। यहाँ पर आने के बाद आप यहाँ पर प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना की नई सूची के बारे में देख और जान पाएंगे। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं कि इस योजना के तहत आपको कितनी राशि मिलती है और यह योजना में आपका नाम किस प्रकार से शामिल हो सकता है, वो पूरी जानकारी आपको इस वेबसाइट पर स्टेप बाय स्टेप समझाई गई है। और साथ ही साथ आपको यहाँ पर यह भी बताया गया है कि आप इस योजना का लाभ लेने के लिए उस एप्लीकेशन फॉर्म को कैसे डाउनलोड करोगे और उसमें क्या-क्या भरना पड़ेगा, क्या-क्या दस्तावेजों की ज़रूरत पड़ती है, वो सारी डिटेल भी आपको इस वेबसाइट में दी गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म दिया हुआ है, इस पर जब आप क्लिक करोगे तो आप वो फॉर्म डाउनलोड करके और मांगी गई डिटेल को फिल करके आप बड़ी आसानी से इस योजना का पात्र बन सकते हैं। तो योजना की लिस्ट निकालने के लिए जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना 2020 के ज़रूरी दस्तावेज आप यहाँ पर देख और पढ़ सकते हैं कि क्या-क्या ज़रूरी दस्तावेज होते हैं जो आपके पास होने चाहिए और किस प्रकार से आप इसका पंजीकरण कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं अपनी लिस्ट की तरफ कि आप लिस्ट किस प्रकार से निकालेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रथम चरण का आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, उसी में आपको सबसे पहले यहाँ पर लिखा हुआ है प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएं। तो यहाँ पर आपको ये जो ऑफिशियल वेबसाइट दिख रहा है ब्लू कलर में या ब्लैक कलर में, जिस कलर में दिखे, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं। हम जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो हम डायरेक्ट इसकी ऑफिशियल वेबसाइट, जो आधिकारिक वेबसाइट है, इसके ऊपर आ जाएंगे। अब यहाँ पर आपको ये जो थ्री लाइन दिख रही हैं इसके ऊपर क्लिक करना है। चलिए हम इस पर क्लिक कर देते हैं। हमने इस पर क्लिक कर दिया। क्लिक होने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर दिया हुआ है आवास सॉफ्ट। आवास सॉफ्ट के ऊपर हमको क्लिक करना है। चलिए हमने इस पर क्लिक किया। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखते हैं। अब यहाँ पर आपको रिपोर्ट ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है।
जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यह एक नया पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर आपको कई कॉलम मिलते हैं, जैसे कि A B C D E F, बहुत सारे आपको कॉलम मिलते हैं। लेकिन आपको लिस्ट निकालने के लिए जो ई सेक्शन दिखा दिख रहा है, ई सेक्शन रिपोर्ट, इसमें आपको जो ये चौथे नंबर पर दिख रहा है, फोर्थ नंबर पर category wise S E C C data verification summary, इसके ऊपर क्लिक करना है। चलिए हम फोर्थ नंबर पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद एक नया पेज में यह ओपन होगा। अब यहाँ पर आपसे आपका स्टेट यानी आपका राज्य पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर ऑल सेलेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। अब जिस भी आप प्रदेश से बिलोंग करते हैं आपको वो प्रदेश इसमें सेलेक्ट कर लेना है। चलिए हमने उत्तर प्रदेश इसमें सेलेक्ट किया। इसमें थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेता है। उसके बाद अब यहाँ पर आपसे आपका ज़िला पूछा जा रहा है कि आप किस ज़िले से बिलोंग करते हैं। तो आप जिस ज़िले से बिलोंग करते हैं सबसे पहले आपको इसमें अपना ज़िला चुन लेना है। चुनने के बाद ओके करना है। अब ये फिर से प्रोसेसिंग करेगा। दोस्तों मेरा इंटरनेट थोड़ा स्लो है, इसलिए ये जो है थोड़ी देर तक प्रोसेसिंग करता है। इसके बाद आपको तीसरे नंबर के सेलेक्ट बॉक्स पे जब क्लिक करोगे तो आपसे यहाँ पर आपकी ब्लॉक पूछी जाती है। तो चलिए हम एक ब्लॉक को यहाँ पे चुन लेते हैं। ब्लॉक चुनने के बाद ये नया पेज में ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपसे आपकी ग्राम पंचायत यानी आपका ग्राम, जिस भी आप अपनी ग्राम पंचायत या किसी दूसरे गांव की लिस्ट निकालना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको उनके नाम मिल जाते हैं। चलिए हम किसी एक ग्राम पंचायत के ऊपर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद अब जो ये आप देख रहे हैं, ये जो कैप्चा दिया हुआ है, इसको आपको इस बॉक्स में फिल करना होता है। फिल करने के बाद सबमिट बटन पे क्लिक करना है। तो चलिए हम कैप्चा इसमें फिल करते हैं और सबमिट बटन पे क्लिक करते हैं। हमने जैसे ही इस पर क्लिक किया, अब आपको इसको नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे जब आप स्क्रॉल करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर हमारे जो ग्राम पंचायत है उसमें जितने लोगों को आवास दिया गया है उनकी पूरी सूची आ गई है। यहाँ पर 21 लोगों को आवास दिया गया है। अब यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट नेम, फिर ब्लॉक नेम, फिर पंचायत नेम, फिर रजिस्ट्रेशन नंबर, फिर बेनिफिशरी का नाम जिसको ये आवास दिया गया है, फिर उसके पिता का नाम, फिर माता का नाम, फिर उसकी जो कैटेगरी है वो सारी डिटेल इसमें दी हुई होती है।
अब आप यहाँ पर अगर आपका नाम इसमें है तो आप चेक कर सकते हैं, या अगर आपको किसी दूसरे का नाम चेक करना है तो आप इसी तरीके से बड़ी आसानी के साथ चेक कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं कि आपको अगर किसी की पूरी डिटेल चेक करनी है कि उसकी पूरी डिटेल कैसे निकालनी है तो वो कैसे निकालनी होती है। सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन नंबर दिए हुए हैं, यहाँ पर आप ये देख सकते हैं ये जो रजिस्ट्रेशन नंबर दिए हुए होते हैं, आप जैसे किसी की हमें डिटेल निकलवानी है तो हम सबसे पहले उसी रजिस्ट्रेशन नंबर के ऊपर क्लिक करेंगे। हम जैसे इस पर क्लिक कर देंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं उसकी पूरी डिटेल निकल कर आ जाती है। उसकी फ़ोटो और उसके पिता का नाम वगैरह वगैरह, और उसको जो उसका बैंक इंफॉर्मेशन प्लस उसको जो पैसा दिया गया है वो, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर एक लाख बीस हज़ार रुपये इनको पे किया गया है और वो किस प्रकार से दिया गया है यहाँ पर देख सकते हैं। इन्हें तीन किस्तों में यह पैसा दिया गया है। सबसे पहली किस्त इनको चालीस हज़ार की, फिर सत्तर हज़ार की और फिर दस हज़ार रुपये की इन्हें तीन किस्तें पे की गई हैं। और यहाँ पर उनकी डिटेल दी होती है कि किस महीने में उनको ये किस्तें उनके बैंक अकाउंट में जमा की गई हैं। उसके नीचे जब आप आओगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर उनके मकान की फ़ोटो भी दी हुई होती है, जैसा कि आप देख सकते हैं। यानी कि आप पूरी डिटेल किसी भी व्यक्ति की इसमें बड़ी ही आसानी के साथ निकाल सकते हैं, फिर चाहे वो आपकी हो या किसी की भी। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको यह वीडियो समझ में आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे एक लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें। मिलते हैं एक और नई फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।